प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में मैं आपको class 8 exercise 11C को कंप्लीट करवाऊंगा। जो हमने 11B exercise की है, जो हमारी इससे पिछली वीडियो थी, उसमें हमने direct proportion या डायरेक्ट वेरिएशन के बारे में पढ़ा कि अगर एक क्वांटिटी इंक्रीज़ होती है तो दूसरी भी इंक्रीज़ होती है, तो इस direct proportion को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो उसी चीज़ का हमें यहाँ पे इस्तेमाल करना है। और ये जो एक्सरसाइज है इसका जो बेसिक है वो है एप्लीकेशन ऑफ डायरेक्ट वेरिएशन। तो इनमें क्वेश्चंस में डायरेक्ट वेरिएशन के ये क्वेश्चंस हैं, इसमें हमें स्टेटमेंट को समझना है और सॉल्व करना है। तो चलिए मैं आपको सिखाता हूँ कैसे इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले फर्स्ट स्टेटमेंट है, Alice said that ratio of her weight to that of John. आप ध्यान रखना, इस तरह की जो भी स्टेटमेंट आएंगी उसमें आपको दो क्वांटिटीज़ गिवन होंगी, ठीक है। अब जैसे इसमें है रेशियो जो है वो किस किस की है, weight of Alice and John. अब उनकी रेशियो दे रखी है, फिर हमें अलाइस का वेट दे रखा है तो जॉन का हमें बताना है कितना होगा। तो हमें क्या करना है, आपको टेबल बनानी है। कैसे बनानी है, वेट पूरा लिखना है आपने ऑफ अलाइस, ठीक है, पूरा लिखना है आपने। यहाँ स्पेस कम होने की वजह से मैं डब्ल्यू ऑफ ए लिख रहा हूँ, डब्ल्यू मतलब वेट ऑफ अलाइस, फिर यहाँ पे आएगा वेट ऑफ जॉन, ठीक है। अब फर्स्ट जो हमारा कॉलम बनेगा उसमें आपने रेशो लिखनी है 8 9, और सेकंड वाले में इसका वेट गिवन है। इफ अलाइस वेट, अलाइस जो है उसका वेट 40 है तो what is the weight of John, तो जॉन का वेट कितना होगा, तो जॉन का वेट हम मान लेंगे एक्स, ठीक है। अब आपने डायरेक्ट वेरिएशन देखना है, x by nine forty by x. अगर आपको रेशियो गिवन हो तो आप एक और डायरेक्ट मेथड भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, वो क्या है कि weight of Alice divide by John, this implies ratio जो है eight by nine is equal to forty by x. सीधा आप ऐसे भी कर सकते हैं। ये मैंने आपको वैसे मेथड सिखाया ताकि आपको अगले आने वाले सम्स में आसानी रहे, ठीक है। तो ऐसे भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम इस तरीके से करते हैं तो कैसे होगा, eight by nine is equal to forty by x. तो हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, 8 की एक्स से करेंगे तो eight x is equal to forty की नाइन से करेंगे तो फोर्टी इंटू नाइन, ठीक है। अब जो इनकी मल्टीप्लाई मत कीजिएगा क्योंकि अभी हम कैंसिल करेंगे इसको। कैसे करेंगे, 8 इधर मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में, तो कुछ इस तरह से स्टेटमेंट बन जाएगी x is equal to forty into nine divide by eight. Eight की टेबल में कैंसिल होगा, एट फाइव जा फोर्टी, फाइव नाइन जा कितना होता है फोर्टी फाइव। तो आंसर आ गया 45 किलोग्राम जो है जॉन का वेट है, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन है, the cost of apple and oranges is in the ratio six is to nine, तो रेशो हमें गिवन है। If the, if a box of orange cost ninety rupees, अगर ऑरेंज का कॉस्ट जो है बॉक्स का वो नाइन्टी रुपीज़ है तो एप्पल का कितना होगा। तो हम क्या करेंगे, जिसकी रेशो हमें गिवन है, किस हिसाब से गिवन है, एप्पल पहले ऑरेंज बाद में, तो हम यहाँ लिखेंगे कॉस्ट, पूरा लिखना है आपने, cost of apple divide by cost of oranges, पूरा लिखना है आपने, ठीक है। तो इसके लिए हम बनाएंगे ऊपर एप्पल नीचे ऑरेंज, तो रेशो है six divide by nine is equal to, अब एप्पल वाला ऊपर आना चाहिए, देखो एप्पल वाला हमें फाइंड आउट करना है तो उसको हम एक्स लेट कर लेंगे। शुरू में आपको ये लाइन लिखनी जरूरी है, let cost of a box of apple is equal to X, फिर आपने ये स्टेटमेंट सॉल्व करनी है। अब डिवाइड में ऑरेंजेस का हमें गिवन है, हमने ऑरेंज को नीचे लिया है तो ऑरेंज की रेशो और ऑरेंज का वेट दोनों चीज़ें ही नीचे रहनी चाहिए, ये आपको विशेष ध्यान रखना है। अब हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, एक्स वाले के पहले नाइन की एक्स के साथ करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा nine x is equal to ninety की सिक्स से मल्टीप्लाई, तो नाइन्टी इंटू सिक्स। अब एक्स के साथ नाइन है, इसको हम दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो स्टेटमेंट कुछ इस तरह से बनेगी, nine into six divide by ninety into six divide by nine. Nine की टेबल में इसको कैंसिल करते हैं टेन, टेन सिक्स जा सिक्सटी हमारा आंसर इसका बनेगा, ठीक है। फिर आती है नेक्स्ट स्टेटमेंट थर्ड। थर्ड वाले में भी सेम कुछ इसी तरह की स्टेटमेंट है, रेशो हमें गिवन है, the speed of two train are in ratio, दो ट्रेन की रेशो हमें गिवन है। If the speed of first train, first train की स्पीड गिवन है तो दूसरे की हमें बतानी है। तो आप शुरू में फर्स्ट लाइन लिखेंगे let the speed of second train X, फिर उसके बाद आपने लिखना है स्पीड ऑफ, पूरा लिखना है आपने, मैंने एस से नोट किया है, आपने पूरा लिखना है स्पीड ऑफ फर्स्ट ट्रेन, ठीक है, speed of first train divide by speed, speed of second train, ठीक है। तो ये जो है इस ऑर्डर में हम रेशियो निकाल रहे हैं। तो फर्स्ट वाले की रेशियो है four divide by five is equal to, अब फर्स्ट वाले की तो स्पीड हमें गिवन है तो हम लिखेंगे फोर्टी एट डिवाइड बाय सेकंड की हमने लेट की थी एक्स, तो इसको डिवाइड में लिखेंगे। अब फोर की पहले एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा four x is equal to forty eight की फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर्टी एट इंटू फाइव। अब फोर इधर एक्स के साथ मल्टीप्लाई में, उधर जाएगा डिवाइड में, तो इसको हम सॉल्व करेंगे x is equal to forty eight into five divide by four. Four की टेबल में फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट। अब ट्वेल्व की फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी किलोमीटर पर आर इसका आंसर आएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है स्टेटमेंट फोर्थ क्वेश्चन, इसमें है Raman drives 120 kilometre in two and half hours. ठीक है, टू एंड हाफ को हम सॉल्व कर लेते हैं, two one by two, two two जा फोर और वन फाइव, तो टू वन बाई टू को हम लिख सकते हैं फाइव बाई टू। ठीक है, तो इसकी जगह हम फाइव बाई टू का यूज़ करेंगे। How many kilometre does he drive in one hour, तो एक घंटे में वो कितना करेगा ड्राइव। ठीक है, तो कैसे करेंगे हम, <clears throat> सबसे पहले हम करेंगे हमारी टेबल का यूज़, या फिर आप सीधा डिस्टेंस इसको लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं टाइम। ठीक है, तो हम टेबल बनाते हैं, जो हमें निकालना है वो है डिस्टेंस, तो हम यहाँ लिखते हैं डिस्टेंस, पूरा लिखना है आपने, मैंने डी से नोट किया है, और यहाँ पे टाइम। तो फर्स्ट कॉलम में आएगा डिस्टेंस था 120, 120, तो टाइम था फाइव बाई टू, इसको सॉल्व कर दिया हमने टू वन बाई टू को। ठीक है, फिर डिस्टेंस हमें निकालना है तो एक्स और टाइम वन आवर, तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, 120 इसके डिवाइड <coughs> में ये माफ़ कीजिए 120 डिवाइड बाय फाइव बाई टू है। अब फाइव बाई टू डिवाइड का डिवाइड कहाँ चला जाता है, ऊपर, तो ये जो है स्टेटमेंट क्या हो जाएगी, टू जो नीचे वाला है वो हम लेके जाएंगे ऊपर, is equal to x by one. अब वन है तो वन को इधर उधर करने की जरूरत नहीं है, सीधा हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर हमें मिल जाएगा। फाइव की टेबल में इसको कैंसिल करते हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर की टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी एट किलोमीटर जो है इसका आंसर है। ठीक है, तो देखा आपने कितनी आसानी से हमने इसको फाइंड आउट कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है fifth, Daisy use up three litre of petrol for riding hundred kilometre. तो अब की बार दो चीज़ें कौन सी हैं, पेट्रोल और distance. How many litre of petrol, तो how many है, यहाँ हम इसको एक्स लेट करेंगे, let x litre of petrol does she use for riding 400 kilometre. तो डिस्टेंस हमें गिवन है 400 किलोमीटर जाने के लिए कितना पेट्रोल वो यूज़ करेगी, तो उसको हम लेट एक्स कर लेंगे। फिर हम यहाँ पे कॉलम बनाएंगे कैसे, पेट्रोल पी से नोट किया हमने, आपने पूरा लिखना है पेट्रोल, और यहाँ पे डिस्टेंस, ठीक है, डी से डिस्टेंस। अब पेट्रोल थ्री लीटर था तो डिस्टेंस उसने कवर किया हंड्रेड किलोमीटर, पेट्रोल जो है वो एक्स है तो डिस्टेंस ट्रेवल किया फोर हंड्रेड किलोमीटर। तो हम इसका सॉल्यूशन कैसे फाइंड आउट करेंगे, three by hundred is equal to x by four hundred. ठीक है, अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, हंड्रेड की एक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड एक्स हो जाएगा, is equal to four hundred की थ्री के साथ तो फोर हंड्रेड इंटू थ्री। अब हम क्या करेंगे, एक्स के साथ हंड्रेड मल्टीप्लाई में है, उधर जाएगा तो डिवाइड में, तो स्टेटमेंट बन जाएगी x is equal to four hundred into three divide by hundred. Two zero से टू जीरो कैंसिल, तो फोर थ्री जा कितना होता है ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व लीटर। तो कितना पेट्रोल लगेगा उसको, ट्वेल्व लीटर पेट्रोल। ठीक है, फिर आता है सिक्स्थ क्वेश्चन, इसमें है Jania can jog जानिया जो है जॉगिंग होता है, जो धीरे धीरे दौड़ते हैं, सुबह की सुबह करते हैं ना, three and half kilometre, three point five kilometre in one hour. तो अब की बार डिस्टेंस है और टाइम है। At same rate how many kilometre can she jog in three hours. तो कितने किलोमीटर जो है, तो हम मान लेंगे एक्स किलोमीटर वो जॉग कर सकती है इन थ्री आवर्स। तो हम यहाँ फिर फिर से बनाएंगे डिस्टेंस और दूसरा लेंगे हम टाइम, ठीक है। तो फर्स्ट डिस्टेंस है three point five, three point five, तो टाइम कितना है वन आवर। फिर डिस्टेंस है एक्स, तो टाइम कितना है थ्री आवर। तो हम लिखेंगे यहाँ पे three point five divide by one is equal to x by three, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका पॉइंट हम हटा देते हैं, तो ये बन जाएगा थर्टी फाइव बाई टेन। अब हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, या फिर आप ऐसे कर सकते हैं, देखो <coughs> माफ़ कीजिए, x ऊपर है थ्री नीचे है डिवाइड में, डिवाइड वाले को उधर लेके जाते हैं तो किस में जाता है, मल्टीप्लाई में। तो ये स्टेटमेंट कुछ इस तरह से बन जाएगी, thirty five divide by ten है ये, साथ में आ गया three is equal to x. Thirty five के थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, कितना आएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री थ्री जा नाइन और one ten, one zero five divide by है टेन, तो एक के बाद हम पॉइंट लगा देंगे, तो एक्स की वैल्यू आ गई हमारी टेन पॉइंट फाइव, तो हमारा आंसर आ जाएगा टेन पॉइंट फाइव किलोमीटर, ठीक है। इस तरह से आपको इसको करना है। तो जानिया जो है थ्री आवर्स में कितना जॉग करेगी, टेन पॉइंट फाइव किलोमीटर। फिर है हमारा सेवेंथ क्वेश्चन, सेवेंथ में है an aeroplane flies sixteen hundred kilometre in two hours. तो फिर से इसमें डिस्टेंस है और टाइम है। At same rate how long, how long का मतलब कितनी दूर जा सकता है, how long sorry कितना टाइम लेगा, will it take to fly sixty four hundred kilometre. तो इतना डिस्टेंस ट्रेवल करने में कितना टाइम लेगा, तो हम मान लेंगे एक्स आवर्स जो है वो लेगा। तो फिर से हम लेते हैं टाइम और दूसरा हम लेंगे डिस्टेंस। तो ये हो जाएगा टाइम लगता है दो घंटे, कब लगता है, जब डिस्टेंस होता है सिक्सटीन हंड्रेड। फिर हम लेंगे टाइम लगता है एक्स जब डिस्टेंस होता है सिक्सटी फोर हंड्रेड। अब हम लिखेंगे two by one six zero zero is equal to x by sixty four hundred. अब आप देखें सिक्सटी फोर हंड्रेड नीचे डिवाइड में है, इसको दूसरी तरफ लेके जाते हैं मल्टीप्लाई में, तो ये आ जाएगा स्टेटमेंट कुछ इस तरह से, two into sixty four hundred divide by sixteen hundred is equal to x. Two zero से टू जीरो कैंसिल, सिक्सटीन की टेबल में आता है फोर पे, तो सिक्स फोर पे आ गया, फोर टू जा कितना हो जाएगा एट, तो एक्स की वैल्यू आ गई हमारी एट। तो कितना टाइम लगेगा उसको, एट आवर्स का टाइम उसको लगेगा सिक्सटी फोर हंड्रेड किलोमीटर ट्रेवल करने में, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्थ, इसमें है for every five days of work.
Birender gets two days of holiday, मतलब पाँच दिन का काम होता है, उसके बाद बीरेंद्र को दो दिन की छुट्टियाँ मिलती हैं। ठीक है, अब हमारे पास दो चीज़ें कौन कौन सी हैं, वर्किंग डे और हॉलीडे। उसके बाद if he works for twenty days तो how many days of holiday can he enjoy, तो कितने दिन की उसको छुट्टियाँ मिलेंगी। तो हम यहाँ पे लिखेंगे वर्किंग डे और हॉलीडे। तो फर्स्ट हम लिखते हैं हॉलीडे, एच डी लिख देता हूँ, आपने पूरा लिखना है हॉलीडे। फिर डब्ल्यू डी का मतलब वर्किंग डे। ठीक है, फर्स्ट लाइन में देखो फाइव वर्किंग डे हैं तो हॉलीडे कितने हैं टू, तो टू और वर्किंग डे फाइव। फिर हम लिखेंगे नेक्स्ट लाइन में if he work for twenty day, तो वर्किंग डे है ट्वेंटी, तो हॉलीडे हम मान लेंगे एक्स। ठीक है, तो ये आपको पहले लिखना पड़ेगा let number of holiday x. अब हम वही चीज़ two by five is equal to x by twenty. अब ट्वेंटी नीचे डिवाइड में है, उस तरफ लेके जाएंगे तो मल्टीप्लाई में, तो स्टेटमेंट कुछ इस तरह से बनेगी two by five into twenty, उस तरफ रह जाएगा सिर्फ एक्स। फाइव की टेबल में फोर पे कैंसिल हो जाएगा, फोर टू जा कितना हो जाएगा एट, तो एक्स की वैल्यू आ गई हमारी एट। तो आठ दिनों की उसको छुट्टियां मिलेंगी अगर वो बीस दिन काम करता है तो। फिर है हमारा नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ क्वेश्चन। नाइन्थ में है इफ़ टेन बुक्स कॉस्ट, अगर दस बुक्स का कॉस्ट जो है वो एक सौ सत्तर रुपये है, how many books can be purchased for four twenty rupees, तो चार सौ पच्चीस में कितना आएगा। अब इसमें दो चीज़ें कौन सी हैं, number of books, cost of books. तो हम फिर से वही पहले हम बनाएंगे नंबर ऑफ बुक्स, बी से डिनोट किया मैंने, आपको पूरा लिखना है यहाँ पे नंबर ऑफ बुक्स, फिर नीचे लिखेंगे कॉस्ट, सी से कॉस्ट। अब बुक्स अगर टेन है तो कॉस्ट कितना है वन सेवेंटी। ऐसे ही बुक्स अगर एक्स हैं तो आपने शुरू में लेट लिख देना है, let number of books x, तो कॉस्ट कितना है फोर ट्वेंटी फाइव। अब फिर से वही काम आप करेंगे, ten by one seventy five और sorry one seventy is equal to x by four two five. ठीक है, अब फोर टू फाइव जो इधर नीचे है इसको हम दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो मल्टीप्लाई में, तो स्टेटमेंट क्या बनेगी हमारी, ten into four twenty five divide by one seventy. ठीक है, जीरो से जीरो कैंसिल कर दो। अब इसको हम कैंसिल करते हैं, सेवनटीन टू जा थर्टी फोर, तो कितना बचेगा thirty four six eight eighty five, तो सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव, तो एक्स की वैल्यू आ गई हमारी ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो पच्चीस बुक्स अगर खरीदी जाएंगी तो उनका कॉस्ट आएगा फोर ट्वेंटी फाइव। इस तरह से आपको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है seventh, If seven K G of sugar cost, अब किलोग्राम में है शुगर, क्वांटिटी ऑफ शुगर और कॉस्ट ऑफ शुगर, तो ट्वेंटी फाइव के जी शुगर कितने की आएगी? तो हम दो चीज़ें लिखते हैं यहाँ पे, कॉस्ट और नीचे हम लिखेंगे क्वांटिटी ऑफ शुगर। क्या हुआ इसका मतलब? क्वांटिटी ऑफ शुगर। तो अगर कॉस्ट है वन ट्वेल्व रुपीज़ तो शुगर कितनी है? सेवन के जी। अगर कॉस्ट हम मान लेते हैं एक्स, तो शुगर कितनी है सेकेंड लाइन में? ट्वेंटी फाइव के जी। ठीक है, तो इसको हम सॉल्व करते हैं, one one two divide by seven is equal to x divide by twenty five. अब ट्वेंटी फाइव इधर नीचे डिवाइड में है, इसको दूसरी तरफ लेके जाएंगे मल्टीप्लाई में, तो स्टेटमेंट हमारी बन जाएगी one twelve into twenty five divide by seven is equal to x. तो अब हम इसको कैंसिल करते हैं सेवन की टेबल में, सेवन बजा सेवन, फोर बच जाएगा, फोर्टी टू, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, सिक्सटीन की ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, पच्चीस के एक सौ पचास, पच्चीस से कम पच्चीस और पंद्रह, तो आंसर आ जाएगा फोर हंड्रेड। ठीक है, तो आपने अपने हिसाब से मल्टीप्लाई करनी है, मैंने अपने हिसाब से इसको मल्टीप्लाई किया है। तो x की वैल्यू आ गई हमारी फोर हंड्रेड और x हमने लेट किया था कॉस्ट को, तो कॉस्ट आएगा हमारा फोर हंड्रेड रुपीज़। ठीक है, फिर है हमारा लास्ट क्वेश्चन इलेवेंथ। इलेवेंथ में है if a boat travel one twenty five kilometre in two and half hours. Two and half को हम फिर से सॉल्व कर लेंगे तो ये आ जाएगा टू वन टू टू जा फोर और वन फाइव, तो टू वन बाई टू जहाँ पे है वहाँ पे हम लिख सकते हैं फाइव बाई टू। तो दो चीज़ें हैं यहाँ पे, डिस्टेंस और टाइम। तो हाउ फार, कितनी दूर, will it travel in twelve hours, तो हम मान लेंगे let, let it travel x kilometre in twelve hours. तो अब हम फिर से वही दो कॉलम बनाएंगे, डिस्टेंस और दूसरा हम बनाएंगे टाइम। तो अगर डिस्टेंस है वन ट्वेंटी फाइव किलोमीटर तो वो कवर होता है फाइव बाय टू आवर्स में। अगर डिस्टेंस है एक्स किलोमीटर तो वो कवर होगा ट्वेल्व आवर्स में। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे one twenty five divide by five by two आना था। अब देखो डिवाइड के नीचे डिवाइड हो तो वो चली जाती है स्टेटमेंट ऊपर, तो ये टू चला जाएगा ऊपर यहाँ से, तो इसको हम यहाँ से साफ कर देंगे और कहाँ पहुँचा देंगे ऊपर। ऊपर कहाँ पहुँचाना है इसको, यहाँ पे ज़्यादा ऊपर नहीं पहुँचा देना है। Is equal to x by twelve. अब इधर जो नीचे ट्वेल्व है ये नीचे डिवाइड में है, इसको हम दूसरी तरफ लेके जाएंगे तो ये जाएगा मल्टीप्लाई में। तो स्टेटमेंट कुछ इस तरह से बन जाएगी हमारी one twenty five into two into twelve divide by five is equal to x. अब इसको कैंसिल करते हैं, फाइव वन जा फाइव, यहाँ पे आ जाएगा फाइव टू जा टेन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब ट्वेंटी फाइव की टू से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी आ जाएगा, फिफ्टी की ट्वेल्व से करेंगे तो सिक्स हंड्रेड आ जाएगा। तो फाइनल आंसर आ गया हमारा सिक्स हंड्रेड किलोमीटर, क्योंकि हमने डिस्टेंस को एक्स माना था, ठीक है। तो सिक्स हंड्रेड किलोमीटर हमारा आंसर है। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में आपने कंप्लीट किया है exercise 11C, जो कि class 8 से है। इसी तरह से और भी वीडियोस आगे आती रहें तो उसके लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं, ताकि हम और ज़्यादा इंस्पायर होकर आगे से आगे आपके लिए और नई-नई वीडियोस बनाते रहें। धन्यवाद।